जो बाइडन के साथ एक हादसा होते होते बच गया जो बाइडन स्टेज पे खड़े थे और उनसे बहुत बड़ी गल्ती होने वाली थी आप जानते ही हैं कि अमेरिकी राश्ट्रपती जो बाइडन की सेहत को लेकर लगातार सवाल खड़े किये जा रहे हैं लेकिन जो बाइडन से इस बार जो गलती हुई उसने इन सवालों को और भी ज्यादा हवा दे दी है जो बाइडन स्टेज पर खड़ी इस महिला को अपनी पतनी समझ बैठे जो बाइडन इसे अपनी पतनी समझ कर किस करने के लिए आगे भी बढ़ गए लेकिन तभी अचानक स्टेज पर जो बाइडन की असली पतनी जिल बाइडन पहुँच गई ये तस्वीर अब पूरी दुनिया में वाइरल हो रही है जिल बाइडन के स्टेज पर पहुँचते ही क्या हुआ वो आपको वीडियो में आगे दिखाएंगे लेकिन जल्दी से पहले ये जान लीजिए कि कैसे जो बाइडन को निप्टाने के लिए उनकी पार्टी ही लग गई है जो बाइडन पर दबाव बनाया जा रहा है कि वो राष्ट्रपती चुनावों से अपनी दावेदारी वापस ले ले क्योंकि अमेरिका में चुनावों के दौरान राष्ट्रपती पद के उमीदवारों को टीवी पर एक डिबेट करनी होती है इन्ही कुछ डिबेट्स में जो बाइडन कई बड़ी गलतिया कर चुके हैं इससे जो बाइडन की डेमोक्रेटिक पार्टी की चवी को नुकसान पहुच रहा है जो बाइडन बोलते बोलते चुप हो जाते हैं तो कभी डौनल्ड ट्रप को ही उप राष्ट्रपती बोल देते हैं वाइडन की इसी कमजोरी का फायदा डॉनल्ड ट्रम्प जमकर उठा रहे हैं इसलिए कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है कि दो दिन पहले जो बाइडन से एक ट्वीट करवाया गया कि मैं बीमार हूँ ताकि जो बाइडन को डॉनल्ड ट्रम्प के साथ अगली डिबेट ना करनी पड़े लेकिन इसके बावजूद जो बाइडन से एक बड़ी गलती हो गई जो बाइडन स्टेज पर ये पहचान ही नहीं कर पाए कि जिस महिला से वो बात कर रहे हैं वो उनकी पतनी जिल बाइडन नहीं है जो बाइडन इस महिला को अपनी पतनी मान कर काफी देर तक बात करते रहे उसके बाद अचानक जो बाइडन इस महिला को किस करने पहुँच गए लेकिन अचानक जो बाइडन की असली पतनी जिल बाइडन स्टेज पर पहुँच गई जिल बाइडन ने जो बाइडन को बताया कि आपकी असली पतनी मैं हूँ जिल बाइडन को देखकर जो बाइडन ने जो रियक्शन दिये वो आप खुद देख लीजिए जो बाइडन को जैसी ही अपनी गलती का एहसास हुआ तो वो पीछे हट गए